नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रिक व्हीकल का विस्तार करने के लिए और ज़्यादा उसको बढ़ाने के लिए लोग उसको ज़्यादा अपनाएँ, इसमें जो सबसे बड़ी रुकावट है आज के डेट में भी वो है battery का मामला। हमारे पास या फिर कहीं पर भी अगर आप देखोगे पूरी टेक्नोलॉजी ऐसी कोई नहीं आई है जहाँ पर जो battery है वो लंबे दूरी तक किसी कार को ले जा सके। अभी भी जो टेक्नोलॉजी है उसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट चल रहा है ताकि battery को लेकर एक बेहतर विकल्प आ सके आज के डेट में। तो यहाँ पर क्या हुआ है, एक बहुत ही अच्छी चीज हुई है। भारत की एक कंपनी है Indian ऑयल कॉर्पोरेशन और एक इजराइल की कंपनी है, दोनों के द्वारा मिलकर यहां पर डिसाइड किया गया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हो चुका है और बहुत ही जल्द यहां पर दोनों के द्वारा मिलकर मेटल एयर जो बैटरीज होती हैं उसको डेवलप किया जाएगा। अब metal air batteries में कई सारी खामियां हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, उसको उभारने में मदद की जाएगी। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, boost to e mobility, Indian Oil partners with Israelis Phinergy to manufacture metal air batteries. तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि metal air batteries होती क्या हैं, ये वर्क कैसे करती हैं। जो भारत और इजराइल की कंपनी के बीच में ये जो पूरा एक तरह से जॉइंट वेंचर बना है, इसके मदद से क्या किया जाएगा, भारत को इसकी क्या आवश्यकता है, हर एक चीज मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका है, आप अपनी प्रिपरेशन और ज्यादा बेहतर मजबूत करने के लिए आप हमारे यूपीएससी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर कॉम्प्रिहेंसिव वे में जितनी भी मटेरियल हैं, चीजें हैं, एक जगह उपलब्ध करा दी जाएंगी। तो आइए सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो ये तो हमको पता ही है कि जो स्टेट ओन्ड हमारी कंपनी है Indian oil corporation limited IOCL, आपको पता ही होगा, इनका यहां पर एक ज्वाइंट वेंचर हुआ है। इजराइल बेस्ड एक स्टार्टअप है जो battery टेक्नोलॉजी को लेकर काम कर रहा है, इसका नाम है फिनर्जी। फिनर्जी के बारे में मैं थोड़ा सा और बता दूं आपको, 2008 में इसको फाउंड किया गया था। बेसिकली एक तरह का स्टार्टअप है जहां पर जो मेटल्स होते हैं अलग-अलग, अब मेटल्स की जब मैं बात करता हूं तो स्पेसिफिकली जो एल्यूमिनियम हो गया, जिंक हो गया, इसकी मदद से यहां पर क्या होता है, एयर के साथ रिएक्ट किया जाता है और जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है और उस इलेक्ट्रिसिटी को हम स्टोर कर सकें, उसका यूज कर सकें, ये सारे डेवलपमेंट करने की कोशिश कर रहा है काफी समय से फिनर्जी। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, कुछ हिस्सा यहां पर जो Indian ऑयल कॉर्पोरेशन है उसने यहां पर फिनर्जी के अंदर भी इन्वेस्ट किया हुआ है, मतलब उसका कुछ शेयर जो है Indian ऑयल कॉर्पोरेशन के पास भी है। तो यहां पर बेसिकली ये लोग क्या करेंगे, एल्यूमिनियम एयर टेक्नोलॉजी, देखो जैसे कि मैंने बोला metal air technology बेस्ड जो battery है, तो ये तो ओवरऑल पूरा एक अम्ब्रेला टर्म हो गया, तो metal के अंदर कई सारे मेटल्स आ सकते हैं। लेकिन ये जो दोनों के बीच में ज्वाइंट वेंचर हुआ है, यहां पर एल्यूमिनियम जो metal है उसकी मदद से जो इलेक्ट्रिक व्हीकल को एक तरह से पावर करना है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करनी है, वो यहां पर करने की कोशिश की जाएगी। तो चलिए सबसे पहले आप ये समझ लेते हैं कि ये जो एल्यूमिनियम एयर battery है ये वर्क कैसे करेगा, किस तरह से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज याद रखना, ये बहुत ही कम कॉस्ट में कॉस्ट इफेक्टिव इसको बनाया जा सकता है, क्योंकि यहां पर जो लिथियम आयन बैटरीज है आज के डेट में अगर आप देखोगे तो ये महंगी भी आती हैं और एनर्जी भी अगर आप इसके अंदर देखेंगे तो बहुत ज्यादा डेंस नहीं होता है। लेकिन ये जो एल्यूमिनियम एयर बैटरीज हैं इसके अंदर एनर्जी काफी हद तक प्रोड्यूस हो सकता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो कार है अगर हम उसके अंदर ये फिट कर देते हैं तो कार लंबे डिस्टेंस तक जा सकती है। तो ये एक बहुत ही अच्छा एक ऑल्टरनेटिव क्रिएट हो सकता है। तो ये वर्क कैसे करेगा, तो बेसिकली बहुत ही सिंपल है। इसमें आप ये डायग्राम अच्छे से देखिए, यहां पर आपको क्या दिख रहा है, ये है एल्यूमिनियम की प्लेट लगा दी जाएंगी। एक साइड क्या होगा, एल्यूमिनियम की प्लेट लगा दी जाएंगी। और आपने देखा होगा जो नॉर्मल बैटरीज होती है उसमें आपने कैथोड और एक एनोड आपने सुना होगा, राइट। तो यहां पर क्या होता है, जो एल्यूमिनियम है आपका, जो प्लेट्स हैं एल्यूमिनियम के प्लेट्स होते हैं वो जो लगाए जाते हैं, ये एक तरह से एनोड की तरह काम करता है, एनोड की तरह, ठीक है। और जो दूसरे साइड यहां पर जो कैथोड होता है इसको लगाने की आवश्यकता नहीं है। बेसिकली जो, जो आपका हवा है, जो एयर मौजूद है ऑलरेडी हमारे एनवायरनमेंट में, वो उसको यहां से ले लेता है। और यहां पर क्या होता है कि एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का सोल्यूशन होता है, वो क्या करेगा, यहां पर एयर को एक तरह से रिएक्ट कराता है एल्यूमिनियम प्लेट्स के साथ, और जब ये रिएक्ट होता है इसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है और उस इलेक्ट्रिसिटी को हम इस्तेमाल कर सकते हैं यहां पर अपने गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए, उसकी मोबिलिटी के पर्पस के लिए। तो इस तरह से आपका काम करता है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। बेसिकली क्या है, जो नॉर्मल बैटरीज हैं, चाहे लिथियम आयन बैटरीज हो गया, कोई भी नॉर्मल बैटरीज, वो बहुत ज्यादा हैवी होती हैं। लेकिन क्योंकि यहां पर मैंने आपको क्या बताया, जो कैथोड है इसको हमें लगाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कैथोड हम क्या ले रहे हैं, एयर को ही ले ले रहे हैं कैथोड। तो यहां पर क्या होगा कि इसका वेट भी बहुत कम हो जाता है। तो अल्ट्रा लाइट वेट ये बैटरीज होती हैं। आपके exam में कंफ्यूज कर सकता है Prelims exam में कि ये जो एल्यूमिनियम एयर बैटरीज हैं ये काफी हैवी होती हैं, तो वो गलत हो जाएगा। ये अल्ट्रा लाइट होती हैं, बहुत ही हल्की होती हैं और इसको रिएक्ट किया जाता है और इसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है। लेकिन इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है, यहां पर भी कई सारी दिक्कत है। जैसे कि लिथियम आयन बैटरीज अगर आप देखोगे तो ये हम रिचार्ज कर सकते हैं। जैसे कि लिथियम आयन बैटरीज आपके लैपटॉप हो गया, मोबाइल हो गया, आप क्या करते हो जब battery खत्म हो जाती है तो आप उसको तुरंत चार्ज कर लेते हैं। लेकिन ये जो metal air batteries होती हैं, जैसे एल्यूमिनियम वाला हो गया, मैंने आपको एग्जांपल दिया, इसको आप रिचार्ज नहीं कर सकते, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो रिचार्ज नहीं कर सकते तो यहां पर क्या करना पड़ेगा आपको, या तो ये battery बदलनी पड़ेगी, मतलब कि कार के अंदर ऐसा सुविधा होनी चाहिए कि battery आराम से लगाई जा सके और एक स्टेशन वगैरह हो, जैसे कि आप स्टेशन जाते हो डीजल पेट्रोल भरवाते हैं, तो वैसे ही वहां पर आप एक स्टेशन पर जाओ और तुरंत आपका battery पुराना वाला निकालकर ये वाला एक और battery लगा दिया जाए। तो यहां पर क्या होगा, वापस से आपकी गाड़ी चल पड़ेगी। या फिर वो जो battery ऑलरेडी अवेलेबल है उसमें ये जो एल्यूमिनियम प्लेट्स हैं उसको तुरंत बदल दिया जाए, मतलब कि अभी इसको लेकर रिसर्च एंड डेवलपमेंट चलेगा। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा होगा कि ये जो ज्वाइंट वेंचर हुआ है इजरायली फर्म और Indian ऑयल कॉर्पोरेशन के बीच में, यहां पर इसी को लेकर वो लोग रिसर्च करेंगे कि हम इसको एक्चुअल में प्रैक्टिकल यूज में कैसे ला सकते हैं, सही तरीके से कमर्शियल वायबल हो वो हम कैसे कर सकते हैं। ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। इसके अलावा मैं बता दूं कि कमर्शियली आज के रेट में अगर आप देखोगे तो ये उतना प्रोड्यूस नहीं होता है। जी हां, ये बात सही है कि मिलिट्री एप्लीकेशंस वगैरह में इसका काफी हद तक यूज किया भी जाता है, लेकिन इसकी बड़ी दिक्कत क्या आती है कि क्योंकि एयर में आपने देखा होगा कार्बन डाइऑक्साइड की भी मात्रा होती है, तो जो CO2 होता है वो क्या होता है कि रिएक्ट करते करते जो एल्यूमिनियम है उसको एक तरह से कमजोर कर देता है धीरे धीरे, मतलब कि जो कोरोजन जिसको हम कहते हैं ना, ये आपका पिघल जाता है, घिसने लगता है, तो वो इसकी वजह से एल्यूमिनियम जो है वो प्रॉब्लम आपका जो है कॉस्ट उसकी वजह से थोड़ा सा बढ़ जाता है यहां पर। इसी की वजह से इस पर रिसर्च किया जाएगा कि हम इसको कैसे बचा सकते हैं या फिर कैसे आगे चलकर हम प्रैक्टिकल यूज में ला सकते हैं। लेकिन इसका एक फायदा क्या है, जैसे नॉर्मल जो लिथियम आयन बैटरीज हैं आज के डेट में अगर हम गाड़ी के अंदर देखते हैं, वो मैक्सिमम बताया जाता है कि करीब डेढ़ सौ से दो सौ किलोमीटर फुल चार्ज में चल सकती हैं। उसके बाद वापस आपको गाड़ी को चार्ज करना पड़ेगा battery को। तो यहां पर क्या होगा कि एल्यूमिनियम एयर battery बताया जाता है कि करीब एक चार्ज में, एक battery में चार सौ किलोमीटर आपकी जा सकती है, मतलब डबल आपकी हो सकती है। तो ये एक बहुत बड़ा फायदा हो सकता है, ग्रेटर रेंज हो सकता है, क्योंकि जब तक हम उसकी रेंज नहीं बढ़ाएंगे तब तक यहां पर लोग उसको लेने से कतराएंगे, क्योंकि लोगों को लगेगा अगर मुझे पांच सौ किलोमीटर भी जाना है तो यहां पर बार बार चार्जिंग करो, इस तरह की चीजें करो। इसकी वजह से आज के डेट में बहुत ज्यादा ई व्हीकल को उतना अपनाया नहीं जाता है। नेक्स्ट यहां पर एल्यूमिनियम वेस्ट की बात करें, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि एयर, एयर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है, उसकी वजह से कोरोजन होगा, कोरोजन की वजह से जो एल्यूमिनियम प्लेट्स हैं वो वेस्ट में होंगे, जो battery होंगी इसकी वेस्ट का क्या होगा। तो देखिए ये धीरे धीरे क्या होता है कि कन्वर्ट हो जाता है एल्यूमिनियम ट्राई हाइड्रोक्साइड में, जो आपकी एल्यूमिनियम प्लेट्स वगैरह होती हैं, इसको वापस से हम उसके अंदर से एल्यूमिनियम निकाल सकते हैं और उसको रिसाइकिल कर सकते हैं। एक तो ये हो सकता है, या फिर डायरेक्टली हम इंडस्ट्रियल जो बाकी के इंडस्ट्रीज हैं उसके यूज में दे सकते हैं। तो जो वेस्ट है उसको भी हम रिसाइकिल कर सकते हैं, वो पूरी तरह से हमारे एनवायरमेंट को भी सेफ रखेगा, ऐसा बताया जाता है। आगे रिसर्च एंड डेवलपमेंट होगा तो लेट्स सी कि कैसे चीजें हो पाती हैं। लेकिन नेक्स्ट यहां पर सवाल आता है कि भारत को इसकी इतनी ज्यादा आवश्यकता क्यों है, भारत ही इसको लेकर क्यों इतना ज्यादा उत्साहित है, हम इसको क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आज के डेट में अगर आप देखो तो लिथियम आयन जो बैटरीज हैं उसके काफी हद तक हम चाइना के ऊपर यहां पर डिपेंडेंट हैं। ऑल्दो कुछ Indian कंपनीज ने यहां पर काम स्टार्ट किया है, लेकिन बहुत ही छोटी मात्रा है जहां पर लिथियम आयन बैटरीज वगैरह है उसका प्रोडक्शन हो रहा है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं जो लिथियम है उसका भी जो अमाउंट है पूरे विश्व भर में रिजर्व अगर आप देखोगे तो बहुत कम है, काफी हद तक ये कम होता जा रहा है जैसे जैसे इसकी डिमांड बढ़ती जा रही है, प्राइसेस बढ़ते जा रहे हैं। तो भारत के लिए जरूरी है कि हमें कुछ ना कुछ ऑल्टरनेटिव यहां पर चाहिए। तो जो metal air battery जो सोल्यूशन है वो काफी हद तक हमें ऑल्टरनेटिव प्रोवाइड करता है, भारत का जो ग्रोइंग डिमांड है उसको हम मीट कर सकते हैं। इनफैक्ट यहां पर क्या होगा कि क्योंकि ये काफी ज्यादा सस्ता हो जाएगा अगर एक्चुअल पर्पज में ये आ गया, और ये सस्ता होगा तो मतलब जो इलेक्ट्रिक कार्स हैं वो अपने आप उसके प्राइसेस डाउन हो जाएंगे, क्योंकि उसकी बड़ी संख्या जो है वो आपका electric vehicles के अंदर battery का ही कॉस्ट आता है। तो यहां पर यह कम होना मतलब एक तरह से भारत के अंदर जो हम कोशिश कर रहे हैं कि ई व्हीकल जल्दी से अडॉप्ट किया जाए वो काफी तेजी से बढ़ सकेगा। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा आपका अभी डेवलपमेंट हुआ है Indian oil corporation of Phinergy के बीच में, इसको लेकर क्या हुआ है कि ऑलरेडी भारत के अंदर जो दो बड़ी कंपनीज हैं, ऑटो मेकर्स हैं, मारुति सुजुकी और अशोक लेलैंड, दोनों ने यहां पर एक लेटर ऑफ इंटेंट साइन कर लिया है। कहने का मतलब है कि जैसे ही आईओसी और फिनर्जी के द्वारा ये battery प्रोड्यूस हो जाएंगी तो इसका इस्तेमाल वो लोग यहां पर करने लग जाएंगे। ये जो ऑटो मेकर्स हैं उन्होंने पहले ही बोल दिया है। तो यहां पर एक अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए और इसराइल के साथ भी कि जल्दी से हम किस तरह से इसको बढ़ा सकते हैं और इसका इसका फायदा उठा सकते हैं ताकि वर्ल्ड में एक तरह से लीडर के तौर पर हम उभर सकें इसको लेकर। तो आई होप कि ये जो पूरा वीडियो था यहाँ पर इसके बारे में, battery के बारे में आपको सब कुछ सारे डिटेल समझ में आ गए होंगे। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग आपके लिए क्वेश्चन लाया हूं। क्या आपको पता है कि भारत की जो स्टेट ओन्ड एक कंपनी है जिसका नाम है खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, उन्होंने यहां पर एक देश के साथ एग्रीमेंट साइन किया है। यहां पर जो लिथियम है उसकी माइनिंग वगैरह को लेकर उसको और कैसे हम निकाल सकते हैं, इसको लेकर कौन से देश के साथ हमने यहां पर एक एग्रीमेंट साइन किया है, क्या आप मुझे बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है आपको हमेशा की तरह इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.